हेलो एवरीवन, जैसा कि मैंने फ़र्स्ट पेपर का मतलब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताए थे, क्योंकि हमारे एग्ज़ाम Lucknow University के स्टार्ट है तो फर्स्ट पेपर में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया था। आइए चलिए सेकंड पेपर का डिस्कस करते हैं। सेकंड पेपर में यूनिट फर्स्ट का लें तो यूनिट फर्स्ट में हमारा क्या है, educational psychology concept, method, scope and its implications. तो जो एजुकेशन साइकोलॉजी, इसे हमेशा से एक क्वेश्चन तो ज़रूर ही आ जाता है, तो इसलिए ये, ये एक बार देख लीजिएगा क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है। इम्पॉर्टेंट में ले लेंगे एजुकेशन साइकोलॉजी, इससे रिलेटेड इसके कॉन्सेप्ट, मेथड्स, स्कोप, ये भी देख लीजिएगा। एंड एक बार thoroughly, uh, human growth and development हल्का सा रीड कर लीजिएगा, वैसे उतना तो इम्पोर्टेंट नहीं है, फिर भी देख लीजिएगा, मे बी क्वेश्चन आस्क हो सकते हैं, बट मैं इसे इम्पोर्टेंट नहीं कहूँगी। इसके बाद जो थर्ड वाला है childhood and its concept and characteristics और इसके जो फिजिकल फीचर्स है सब कुछ, तो ये मैं इंपॉर्टेंट कहूँगी, तो एक बार इसे देख लीजिएगा। उसके बाद emotional, social, moral development child के, तो ये तो आ ही जाएगा, चाइल्डहुड जब हम पढ़ेंगे तो उसके सारे, सारे फीचर्स पढ़ेंगे, है ना। एडोलसेंस भी उसे मैं, अ, इम्पॉर्टेंट कहूँगी बट मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं कहूँगी, तो पर फिर भी एक बार एग्जाम है तो थोड़े रीड कर लीजिएगा, है ना। आइए चलिए लर्निंग पे चलते हैं। Learning is a most important, अ, जैसे एजुकेशन साइकोलॉजी था वैसे ही लर्निंग भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लर्निंग के साथ इसके कॉन्सेप्ट, नेचर्स, ये सब देख लीजिएगा, इसके जो और ज़्यादा फीचर्स हैं। उसके बाद इसकी थ्योरी है, थ्योरी में थॉर्नडाइक की है, स्किनर्स की है, पावलोव की, तो आपको इसमें से कोई एक देख लीजिएगा क्योंकि ऑप्शन तो रहते ही हैं, हमें टेन क्वेश्चन में से फाइव ही करने रहते हैं ना। और इसके साथ साथ जो और ज़्यादा थ्योरीज़ है, ब्रूनर्स की थ्योरी है और जो दो तीन थ्योरी और है, अगर वो आप चाहें तो, नहीं तो फिर, अ, लर्निंग देख लीजिए क्योंकि ऑप्शन में आएंगे तो हम कर ही लेंगे, है ना। चलिए आइए थर्ड यूनिट पे चलते हैं। थर्ड यूनिट क्या है, इंटेलिजेंस एंड क्रिएटिविटी। जैसा कि एजुकेशन साइकोलॉजी इंपॉर्टेंट था, लर्निंग था, उसी तरह मैं इंटेलिजेंस को भी कहूँगी कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इंटेलिजेंस से related concept, meaning, its nature, ये सभी कुछ देख लीजिएगा। इससे रिलेटेड थ्योरी है तो वो भी एक बार देख लीजिए क्योंकि आ जाएगा तो हम कितने ऑप्शंस पे देखेंगे, है ना। तो हमें क्या होना चाहिए कि थ्योरी भी आनी चाहिए, तो इससे रिलेटेड इनकी थ्योरी जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैं कहूँगी, एक बार देख लीजिएगा। और बाकी तो थर्ड यूनिट से इंटेलिजेंस ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद इसके अलावा तो मुझे थर्ड यूनिट पे और कुछ, अ, लगता नहीं है इम्पोर्टेंट। हाँ, लेकिन जब पर्सनालिटी की बात करें तो जो कि आ जाता है फोर्थ यूनिट में, पर्सनालिटी एंड मेंटल हेल्थ, तो पर्सनालिटी को मैं कहूँगी कि हाँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका मीनिंग, नेचर, डिटर्मिनेंट और पर्सनालिटी है, तब क्या क्या फैक्टर्स डिसाइड करते हैं पर्सनालिटी का, ये देख लीजिएगा। और ये वाले ऑब्जर्वेशन, सिचुएशनल एंड क्वेश्चनरीज, इसको देखिएगा ना तो क्या है, ये भी मैं इसे इम्पॉर्टेंट में ही कहूँगी क्योंकि इससे भी ऑलमोस्ट क्वेश्चन आ ही जाते हैं, है ना। तो ये हो गया कुछ, अ, first means education psychology, second childhood, third learning और फोर्थ इंटेलिजेंस एंड इसके अलावा पर्सनालिटी टेस्ट एंड क्वेश्चनरी। इतने भी तो I think हो ही जाने चाहिए। अगर हम इतना पढ़ लेते हैं तो हमें ओवरऑल चीज़ें पता ही चल जाएंगे और जो इसके अलावा क्वेश्चंस आएंगे वो हम अपने से कर भी सकते हैं ना। तो आपको कैसा लगा प्लीज़ बताइए, और कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। Thank you, जय हिंद।